नमस्कार दोस्तों, आपके अपने यूट्यूब चैनल कलाम स्टडी में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे भारत की संसद से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन रहे हैं उन सभी क्वेश्चनों के बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। दोस्तों, इसका एक फर्स्ट पार्ट हम पहले लेकर आए थे, यदि आपने इसका फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, तो वहाँ पर जाकर आप इसका फर्स्ट पार्ट भी जरूर देखें। इस वीडियो में rajya sabha, loksabha एवं Parliament के बारे में जितने भी एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण प्रश्न है वो सभी प्रश्न इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं। दोस्तों, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें, तो नीचे कमेंट करके हमें बताएं कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। आप शुरू करते हैं दोस्तों वीडियो। तो पहला प्रश्न है, loksabha को पाँच वर्ष पूर्व विघटित कर सकता है, तो कौन कर सकता है? तो वह कर सकता है दोस्तों राष्ट्रपति। तो इसका राइट आंसर हो गया राष्ट्रपति। मतलब loksabha होती है उसको पाँच साल पहले, पाँच साल से पहले इसका विघटन कर सकता है, राष्ट्रपति कर सकता है। तो इसके बारे में व्याख्या देखते हैं दोस्तों। राष्ट्रपति के इस फैसले को न्यायालय में भी चुनौती नहीं दी जा सकती है, यानी सुप्रीम कोर्ट भी राष्ट्रपति के इस फैसले पर फैसला नहीं दे सकता है। यह राष्ट्रपति की स्वेच्छा पर निर्भर करता है। नेक्स्ट है, आपातकाल की स्थिति में loksabha का कार्यकाल एक बार में कितने समय तक बढ़ाया जा सकता है? दोस्तों, आपातकाल की स्थिति में इमरजेंसी लगी हो उस स्थिति में loksabha का कार्यकाल एक बार में बारह माह तक, तो यदि दूसरी बार बढ़ाना हो, उसके बाद बढ़ाना हो तो छः महीने तक बढ़ाया जा सकता है। तो इसके बारे में व्याख्या देखते हैं। इसका विस्तार दोस्तों आपातकाल समाप्त होने के पश्चात छः महीने से अधिक नहीं हो सकता है। तो ये हो गया सेकंड क्वेश्चन का राइट आंसर। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें। तो उसके पास जो घंटे का निशान बना हुआ है उस घंटे के निशान को जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो की सूचना तुरंत वीडियो डालते ही आपको मिल सके। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, rajya sabha में निर्वाचन के लिए आयु कितने वर्ष निर्धारित की गई है? तो कितने वर्ष की गई है दोस्तों? तो rajya sabha में निर्वाचन के लिए आयु निर्धारित की गई है तीस वर्ष। तो इसका राइट आंसर हो गया तीस वर्ष। तो loksabha में कितनी है? तो loksabha में दोस्तों निर्वाचन के लिए आयु है पच्चीस वर्ष निर्धारित की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, दल बदल कानून किस अनुसूची में आता है? तो दोस्तों दल बदल कानून है यह दसवीं अनुसूची में आता है। तो इसका राइट आंसर हो गया दसवीं अनुसूची। तो दसवीं अनुसूची में आता है तो इसके बारे में देखते हैं दोस्तों व्याख्या। यदि किसी व्यक्ति द्वारा दसवीं अनुसूचित अनुसूची है उसके दल बदल कानून का उल्लंघन किए जाने पर उसकी संसद की मेंबरशिप सदस्यता रद्द की जा सकती है। नेक्स्ट है, दसवीं अनुसूची के तहत निर्हरता के सवालों को निपटारा कौन करता है? तो कौन करता है दोस्तों इनका निपटारा? इनका निपटारा loksabha अध्यक्ष करते हैं। तो इसका राइट आंसर हो गया loksabha अध्यक्ष। इसकी व्याख्या देखते हैं। तो दोस्तों सवालों का निपटारा loksabha के loksabha अध्यक्ष तथा rajya sabha में rajya sabha के सभापति करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यदि कोई व्यक्ति संसद के दोनों सदनों में चुन लिया जाने पर उसे कितने दिन के भीतर किसी एक सदन का चुनाव करना होता है? तो उसे दस दिन के भीतर किसी एक सदन का चुनाव करना होता है तथा एक सदन से अपना त्यागपत्र सौंपना होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, किसी व्यक्ति के एक ही सदन में कि दो सीटों पर निर्वाचित होने पर उसके द्वारा एक सीट रिक्त न करने की स्थिति में क्या होता है दोस्तों? तो कोई व्यक्ति जैसे दो loksabha सीटों से चुनाव लड़ा, दोनों में से उसे एक सीट है वो उसको कब छोड़नी पड़ती है, तो इसके बारे में देखते हैं दोस्तों। दोनों सीटें रिक्त हो जाती हैं। दोबारा देखते हैं क्वेश्चन को। तो किसी व्यक्ति के एक ही सदन की दो सीटों पर निर्वाचित होने पर उसके द्वारा एक सीट रिक्त न करने की स्थिति में, मतलब दोनों सीटों पर चुन लिया गया और उसने एक सीट भी रिक्त नहीं की है तो दोनों सीटें ही रिक्त हो जाती है, तो उसकी मेंबरशिप समाप्त हो जाती है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला है दोस्तों, यदि कोई व्यक्ति राज्य विधानमंडल का सदस्य है, उसी समय वह संसद का सदस्य चुने जाने पर उसको विधानमंडल की सीट कितने समय में खाली करनी होती है? तो दोस्तों उसको चौदह दिन में यानी दो सप्ताह में वह सीट खाली करनी होती है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला है, कोई सांसद अपना त्यागपत्र सौंप सकता है? तो कोई सांसद है जैसे loksabha का मेंबर है तो वह अपना त्यागपत्र है वह loksabha अध्यक्ष को सौंप सकता है। इसकी व्याख्या देखते हैं। loksabha के सदस्य दोस्तों loksabha अध्यक्ष को तो जो rajya sabha के मेंबर होते हैं वो सभापति को अपना त्यागपत्र सौंप सकते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और सभी दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर जरूर करें। अगला प्रश्न है, सदन की अनुमति के बिना कोई सदस्य कितने समय तक बैठकों में लगातार अनुपस्थित रह सकता है? तो दोस्तों सदन की अनुमति के बिना कोई भी सदस्य दो माह तक बैठकों से अनुपस्थिति में रह सकता है, उसके बाद उस पर कोई कार्रवाई की जाती है। अगला प्रश्न देखते हैं, सांसदों के वेतन भत्तों का निर्धारण कौन करता है? तो दोस्तों जो सांसद होते हैं, एमपी होते हैं, उनके भत्तों का निर्धारण करता है संसद करती है, पार्लियामेंट करती है। तो इसका राइट आंसर हो गया डी, संसद। नेक्स्ट है, rajya sabha के सभापति का वेतन का निर्धारण कौन करता है? तो rajya sabha के जो सभापति होते हैं उसके वेतन का निर्धारण भी संसद करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, rajya sabha के सभापति का वेतन कितना होता है? दोस्तों rajya sabha होता है उसके सभापति का वेतन होता है एक लाख पच्चीस हजार रुपये प्रति माह उसका वेतन होता है और वह उपराष्ट्रपति होता है। अगला प्रश्न है, संसद में पीठासीन अधिकारी नहीं है, तो संसद में पीठासीन अधिकारी कौन नहीं है? तो दोस्तों प्रधानमंत्री है वो संसद में पीठासीन अधिकारी नहीं है, वह सदन का नेता होता है। जबकि पीठासीन अधिकारी कौन होते हैं? loksabha अध्यक्ष हो गया, loksabha उपाध्यक्ष हो गया, सभापति हो गए, ये सभी पीठासीन अधिकारी हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, loksabha अध्यक्ष के चुनाव की तारीख कौन तय करता है? दोस्तों loksabha का अध्यक्ष के चुनाव की तारीख तय करते हैं राष्ट्रपति करता है, तो इसका राइट आंसर हो गया राष्ट्रपति हो गया। अगला क्वेश्चन है, loksabha अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसे सौंप सकता है? तो loksabha का अध्यक्ष अपना त्यागपत्र है वह loksabha के उपाध्यक्ष को सौंप सकता है, तो इसका राइट आंसर हो गया loksabha का उपाध्यक्ष। अगला क्वेश्चन देखते हैं, loksabha अध्यक्ष का कार्यकाल होता है तो loksabha का अध्यक्ष का कार्यकाल दोस्तों नई loksabha के गठन तक loksabha अध्यक्ष का कार्यकाल होता है। इसके लिए कोई फिक्स सीमा नहीं है, जब तक नई loksabha का गठन नहीं हो जाता तब तक loksabha अध्यक्ष का कार्यकाल जारी रहता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है दोस्तों, loksabha व उसके प्रतिनिधियों का मुखिया कौन होता है? तो loksabha व उसके जो प्रतिनिधि हैं उनका मुखिया दोस्तों loksabha अध्यक्ष होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, सदन की बैठक के लिए आवश्यक गणपूर्ति कोरम कितना होता है? तो दोस्तों सदन की बैठक के लिए आवश्यक जो गणपूर्ति कोरम होता है वो सदन का एक बट्टा दसवां भाग होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, यानी सौ सदस्य हो तो सौ में से दस सदस्य उपस्थित होने चाहिए तभी बैठक शुरू की जा सकती है। अगला प्रश्न देखते हैं, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो कौन करता है दोस्तों? तो loksabha अध्यक्ष करते हैं। तो इसका राइट आंसर हो गया loksabha अध्यक्ष। तो ये था दोस्तों हमारा सेकंड पार्ट। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके हमें जरूर बताएं। अगला पार्ट हम जल्दी लेकर आएंगे। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो उसके पास जो घंटे का निशान बना हुआ है उस घंटे के निशान को जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे आने वाली सभी वीडियो की सूचना तुरंत वीडियो डालते ही आपको मिल सके। धन्यवाद दोस्तों।